दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों ये जनरल हिंदी का जो मॉक टेस्ट नंबर की टेन है, ठीक है, इसके पहले नौ टेस्ट मैंने करवा दिए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, उस पर आप जाइए देख लीजिए, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए हैं जो कि आपको UPSSC का कोई सा भी एग्ज़ाम हो, ठीक है, और पीटी का, लेखपाल का या वीडियो का कोई सा भी एग्ज़ाम हो जहाँ पर जनरल हिंदी पूछी जाएगी वहाँ पर ये आपको काम आएगा, ये आपको फ़ायदा पहुँचाएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। जो भी जानकारियाँ मैं देता हूँ परीक्षाओं से संबंधित या जो भी मॉक टेस्ट वगैरह जो भी करवाता हूँ, वो सारी चीज़ें आपको समय पर मिलती रहेंगी। पीडीएफ चाहिए तो लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, वो ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को फटाफट। देखिए, जो धरती फोड़ कर जन्मता है, इसके लिए एक शब्द ढूंढना है, ठीक है। तो ये क्या स्वयंभू है? नहीं है। जरायुज भी नहीं है, जन्मजात भी नहीं है, उद्भिज बोलते हैं उसको, ठीक है। दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? तो जब वर्णों के, जब वर्णों का मेल होता है ना, देखिए एक होता है वर्णों का मेल और एक होता है शब्दों का मेल, ठीक है, शब्दों का मेल। तो जब वर्णों का मेल होता है तो क्या होता है? वो संधि बनती है, ठीक है। वर्ण प्लस वर्ण मिलते हैं तो संधियाँ होती हैं, मतलब संधियाँ संधि बनती है, ठीक है। लेकिन जब शब्द मिलते हैं, शब्द मिलते हैं तो वो क्या बनता है? समास, ठीक है, याद रखना। तो इस चीज़ को कंफ्यूज मत होना शब्द और वर्ण में, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा डी। नीचे दिए गए शब्दों में अव्ययी भाव समास का चयन कीजिए। अव्ययी का मैंने बताया था आपको, अव्ययी भाव समास जिसका जैसे किसी भी शब्द में अगर आ प्रत्यय, आ प्रत्यय लग जाए, प्रति, नी, निहि, ठीक है, बे, बे और, और भी हैं, ठीक है, तो वो सब क्या होगा? अव्ययी भाव समास होगा, ठीक है, जिसका मतलब जिसमें कोई परिवर्तन ना हो, लिंग, वचन और इससे काल से का जो कोई प्रभाव ना पड़े उस पर, उस ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? अव्यय। तो अव्ययी भाव समास वही है, ठीक है। तो इसमें आजीवन होगा। परा उपसर्ग का अर्थ क्या होता है? परा का होता है उल्टा, ठीक है। निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। देखिए तत्सम शब्द कौन सा है इसमें? तीखा तो नहीं है, तीक्ष्ण होता है, अटारिका अट्टालिका होता है, ठीक है, गहरा ये नहीं है, ठीक है, निकृष्ट ये शब्द जो है शुद्ध है, ठीक है, तत्सम है। बिडौजा, बिडौजा पर्यायवाची किसका है? तो ये इंद्र का है, ठीक है, याद रखिएगा, नक्षत्र का नहीं है, अप्सरा का नहीं है, पत्थर का भी नहीं है, इंद्र का है। वैमनस्य का विलोम क्या होता है? सौमनस्य, ठीक, क्या होता है? सौमनस्य, ध्यान रखिएगा इसको। उद्धत, उद्धत का विलोम क्या होगा? विनीत, ठीक है, उद्धत का विलोम क्या होगा? विनीत। ये सब तो आपने पढ़ा होगा, ठीक है, आप विलोम, शब्द विलोम, पर्यायवाची, ये सब आप पूरा इनको रट डालिए, ठीक है। इसमें और कोई ऑप्शन नहीं है, बिना रटे उसको कोई ये कॉन्सेप्ट तो है नहीं, तो आप उसको रटिए, ठीक है। किसी पर विजय पाने की इच्छा रखने वाला क्या होता है वो, उसको क्या जिजीविषा नहीं, जिज्ञासु नहीं, पिपासु बिल्कुल नहीं, जिगीसु होता है, उसको बोलते हैं जिगीसु। तो याद रखिएगा, किसी पर विजय पाने के लिए जो इच्छा रखता है वो जिगीसु होता है, ठीक है, डी सी। तैर कर पार करने की इच्छा रखना तो तकावी होता है क्या? नहीं। तूणीर नहीं। तितीर्सु, तितीर्सु ही होता है, ठीक है, तत्पर तो होता नहीं, ठीक है, तो याद रखिएगा इसको। तैर कर जो पार करने की इच्छा रखता है उसको क्या बोलते हैं? तितीर्सु, ठीक। दैव्यागमन की संधि, इसका मतलब संधि विच्छेद करना है, तो दैव्यागमन यानी दैव्या में क्या आ रहा है? देवी, एक तो देवी और देवी का आगमन, ठीक, ये दैव्यागमन। इसमें कौन सी संधि कौन सी बन रही है, इसमें संधि कौन सी बन रही है? तो मैंने इसके पहले भी बताया था कि अगर ई या बड़ी ई छोटी ई जो भी होगा, ऊ छोटा ऊ बड़ा ऊ री, ठीक है, इसके बाद कोई भिन्न स्वर आवे, इसके बाद अगर कोई भिन्न स्वर आवे तो ई का क्या हो जाता है? या, ऊ का क्या हो जाता है? व, और री का क्या हो जाता है? रा, ठीक है। ये मैंने किसमें बताया था? यण संधि में, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रखिएगा सब शब्दों को। और एक चीज़ मैंने बताई थी कि अगर या, व और रा इनके पहले आधे स्वर दिख जाएं, ठीक है, जैसे त्या, स या व, आधे शब्द दिख जाएं अगर, और आधे शब्द के साथ ये वाले शब्द तीन शब्द दिखें, या रा, या व रा, ठीक है, या व रा, अगर ये दिख जाए तो भी वो यण संधि होगी, तो याद रखिएगा इसको, ठीक है। तो ये इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? देवी धन आगमन, ठीक है। बीचों बीच, बीचों बीच का क्या होता है? जब शब्दों की पुनरावृत्ति भी हो जाए तो भी अव्ययीभाव समास होता है, ठीक है। जैसे बीचों बीच, रातों रात, जब मतलब दो दो बार शब्द आ रहे हैं ना, तो इस इस वजह से ये ये अव्ययीभाव है, ठीक, इस तरीके से। देखिए इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कटहल का तत्सम शब्द पूछा है, तो कटहल का कंठफल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अक्षवाट। अक्षवाट क्या है? अखरोट नहीं है, इसका तद्भव ढूंढना है। अगहन नहीं है, उसका ग्रहण होता है। अखरोट का क्या होता है? अक्षोट, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि कौन सा है। जब प्रश्नों प्रश्न को पढ़िए तो उसके साथ ये भी देखिए कि इसका क्या है, इसका क्या है। जैसे आठ का अट, अष्ट होता है, ठीक है। अखाड़ा का है ये, ठीक है, अक्षोट, तो याद रखिएगा इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पारिजात। पारिजात किसका पर्यायवाची है? तो कल्प वृक्ष को ही बोलते हैं, पारिजात का वृक्ष, ठीक है। विपरीतार्थक शब्द चुनना है। पौवार्त्य, पौवार्थ का क्या होता है? पाश्चात्य, इसका विलोम, ठीक है। शैतान की आंत, शैतान की आंत क्या है?
ठीक है, तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शैतान की आंत पूछा है तो क्या होगा? शैतान की आंत मतलब लंबी बात, शैतान की आंत खत्म ही नहीं होती, ऐसे करके, ठीक है, तो याद रखिएगा। देखिए अब गद्यांश दिया हुआ है, इसको पढ़ना है, मैं इसको छोटा कर देता हूँ और दो पार्ट में दिखा दूंगा आपको। इसको पढ़ लीजिए वीडियो को पॉज करके, और फिर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसका आंसर दीजिएगा आप, ठीक है। चलिए ये देखिए यहाँ तक पढ़ लिया, फिर इसके बाद भी पढ़ लीजिए, ठीक है, वीडियो को पॉज कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्रद्धा और प्रेम में क्या अंतर है? तो श्रद्धा एक सामाजिक है और प्रेम व्यक्तिगत है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा आप। श्रद्धा एक आनंदपूर्ण कृतज्ञता है, क्योंकि यह हम समाज के प्रति प्रतिनिधि के रूप में इसे व्यक्त करते हैं, ठीक है, थोड़ा छोटा कर लेते हैं इसको, तो इसे प्रकट करते हैं। तो ये श्रद्धा, श्रद्धा का मतलब ये होता है जैसे आप, आपने श्रद्धा रखा, वो जो पहला वाला शब्द था, श्रद्धा जो है उसके मतलब सामूहिक होता है एक तरीके से। जैसे कहते हैं कि भाई आपको भगवान में श्रद्धा है, ठीक है, या आप जिस धर्म को मानते हैं उस धर्म में श्रद्धा है, तो वो एक मतलब कलेक्टिव वो हो गया, उसमें देखिए बहुत सारे लोगों की श्रद्धा होगी और आप चाहेंगे कि उससे उसमें श्रद्धा का जुड़ाव हो सभी लोगों का, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी से प्रेम करते हैं, ठीक है, चाहे वो जैसा भी प्रेम हो किसी भी प्रकार का, तो आप ये नहीं चाहेंगे कि सारे लोग प्रेम करें, उन आपको मतलब एक व्यक्तिगत आपका उसमें पर्सनल टच होगा, ठीक है, तो आप नहीं चाहोगे कि, तो इसलिए वो प्रश्न बनाया गया है उसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये बता दिया मैंने उन्नीसवां। बीसवां देखिए, इसमें त्रुटि ढूंढना है, तो विद्यालय में जलपान को, तो जलपान को नहीं होता है, ठीक है, ये गलत है, ठीक है, जलपान की उत्तम व्यवस्था है, ठीक, उत्तम प्रबंध है, ये कह सकते हैं। अपशकुन, अपशकुन में कौन सा उपसर्ग है, तो अप है, ठीक है, शकुन में अप लगा दिया, अपशकुन। अध्यापक शब्द का बहुवचन बनाते समय किस शब्द का प्रयोग करना उचित होगा? तो अध्यापक तो एक वचन है, लेकिन अगर आप कहीं आपने सुना होगा अध्यापक गण, तो गण लगा दोगे तो वो बहुवचन हो जाएगा। जब किसी वाक्य में पुकारने का संकेत मिलता है, पुकारने का, ठीक है, तो वो कौन सा समास होता है उसमें? संबोधन। भाई आप किसी को संबोधित करके ही तो पुकारेंगे, हे मित्र, हे दोस्त, हे सखा, ऐसे करके, अरे सुनो, ऐसे करके बोलेंगे ना, तो वो क्या है? संबोधन है। किस वाक्य में तात्कालिक वर्तमान काल है? तो तात्कालिक का मतलब है जो चल रहा है, ठीक है, तो मैं परीक्षा दे रहा हूँ, तात्कालिक वर्तमान है, ठीक। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है? इसमें देखना है कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो आप देखिए इसमें शराब पी जाती है, ठीक है, किताब पढ़ी जाती है, ठीक है। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग जो शब्द पहचानने का यही एक तरीका है और सबसे शानदार और बेहतरीन तरीका है कि आप उसको शब्द वाक्य में प्रयोग करिए। जैसे शराब पी जाती है, ठीक है, किताब पढ़ी जाती है, तो अब देखो जाती है, पी जाती है, खाई जाती है, ये सब क्या है? स्त्रीलिंग हो गया।
गरीबी, गरीबी जो है होती है, बोले यहाँ बहुत गरीबी है, तो ये गरीबी होती है, यानी कि यहाँ भी आपको स्त्रीलिंग का वो भाव आ रहा है। लेकिन गुलाब दिया जाता है, गुलाब लाल होता है, ठीक है, इस तरीके से जो है उसमें पुल्लिंग शब्द का भाव आ रहा है। तो ये ये क्या है, आपको पहचानने का मैंने एक तरीका बताया, ठीक है। कहीं भी आप शब्दों को पहचानना हो स्त्रीलिंग पुल्लिंग, तो आप उसको प्रयोग में ले आइए, ठीक है। प्रयोग में ले आएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और बहुत आसानी से ये प्रश्न आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से 25 प्रश्न आज के भी समाप्त होते हैं इसमें। कि I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा आपके कितने प्रश्न सही हुए, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।